अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हम एप्लीकेशंस डिस्कस कर रहे हैं हैमिल्टन्स प्रिंसिपल की। आज हम बात करेंगे उसकी सेकंड एप्लीकेशन की, जो कि हमारे पास है minimum surface of revolution traced by a particle. So start करते हैं हम अपना lecture. Suppose we form a surface of revolution by taking some curve passing between two fixed end points x1, y1 and x2, y2 and revolving it by the y-axis as shown in figure. यानी कि सेकंड एप्लीकेशन के लिए हमारे पास जो फिगर है वो हम कुछ इस तरह से हम इस फिगर को यूज़ करेंगे। इस फिगर को आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। उसको मैं थोड़ा सा जूम करके भी दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को कहीं कोई स्टेप की समझ अगर नहीं आ रही, कुछ मिसिंग है तो वो अभी आपको अच्छे से नज़र आ जाए। ठीक है स्टूडेंट, तो ये है हमारे पास इसकी जो है वो सरफेस इन डायग्राम है हमारे पास सेकंड एप्लीकेशन की। सो नेक्स्ट हम इसकी बात करते हैं। The problem is to find a curve for which the surface area is minimum. ठीक है, कंसीडर इसके इस चीज़ के इस चीज़ के लिए हम इसको हम कंसीडर कर लेंगे कुछ चीज़ों को, यानी कि इसको मैं थोड़ा सा और जूम कर लूँ ताकि हमें नज़र अच्छे से आए। So consider a small area element of width ds as shown in by shaded by figure shaded area having radius ds। यानी कि इस फिगर के अंदर जो शेडेड एरिया है कुछ इस फॉर्म में हमने उसको अलहदा से भी लिख दिया है। यहाँ से हमें क्या मिल सकता है एरिया, तो अगर इसके ऊपर अगर हम पैथागोरस थ्योरम लगाएं इस चीज़ के ऊपर जो कि हमारे पास फिगर के अंदर भी दी हुई है, वो किस चीज़ के बराबर आ जाएगा हमारे पास इस चीज़ के, यानी कि हाइपोटेनियस स्क्वायर किस चीज़ के बराबर होता है हमारे पास base square plus perpendicular square. तो ये हमने निकाल लिया। ठीक है, यहाँ से स्क्वायर ख़त्म करने के लिए दोनों तरफ हमने स्क्वायर रूट ले लिया। ठीक है, यहाँ से हम डी एक्स स्क्वायर को कॉमन ले सकते हैं, तो हमने यहाँ से उसको कॉमन ले लेंगे तो उसका स्क्वायर स्क्वायर रूट कैंसिल आउट हो जाएगा। तो डी एक्स हमने क्या कर दिया अलहदा करके लिख दिया, जैसे हमने लास्ट लेक्चर में भी की थी कैलकुलेशन। यहाँ पर देखें इस ये जो है हमारे पास ये जो d y over d x, इसको हम किसकी फॉर्म में लिख सकते हैं, हम इसको वाई प्राइम की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहाँ पे एक छोटी सी मिस्टेक है, वाई प्राइम स्क्वायर आएगा यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पे ऊपर आप लोग स्क्वायर भी लगा लेंगे, इसको हम कह देते हैं equation number one. Since the surface area of element is given by, ठीक है, इस चीज़ के बराबर होता है, हमें पता है कि किसी भी जो surface area है किसी भी एलिमेंट का वो किस चीज़ के बराबर होता है, उसके सरकमफ्रेंस के बराबर होता है और उसकी विड्थ के बराबर होता है। यहाँ पे हमारे पास जो सरकमफ्रेंस है वो टू पाई एक्स है और जो विड्थ है वो क्या है हमारे पास डी एस है उसकी दी हुई। ठीक है, सो इक्वेशन नंबर वन में देखिए हमारे पास किसकी वैल्यू मौजूद है, डी एस की वैल्यू मौजूद है। यहाँ पे हम उसकी वैल्यू को पुट कर देंगे, तो हम यहाँ पे उसकी वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास क्या रह जाएगी, यहाँ पे हमें मिल जाएगी इक्वेशन नंबर टू। अब हम क्या करेंगे, total total surface area taking from point one to two is given by. अब टोटल surface area हम फाइंड करेंगे जो कि हमारे पास ये होगा, यानी कि ये जो surface area ये हमारे पास किसी एक सिंगल पॉइंट के लिए अगर हमने टोटल surface area फाइंड करना हो किसी भी एक पॉइंट से लेकर दूसरे पॉइंट तक, तो वो उसको हम इंटीग्रल फॉर्म में डोनेट करते हैं, यानी कि तो इसकी इंटीग्रेशन सॉरी जो लिमिट्स है वन से टू अप्लाई कर देंगे, तो यहाँ से डेरिवेटिव इंटीग्रेशन कैंसिल और जो एरिया किस चीज़ के बराबर आ जाएगा हमारे पास, इस चीज़ के बराबर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से ये जो टू पाई है उधर जाकर क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई। अब ये जो ए ओवर टू पाई है ये किस चीज़ के बराबर है, इसको हम लेट कर लेते हैं जे के इक्वल है, और जे क्या है हमारे पास, एक्शन इंटेग्रल है। लास्ट लेक्चर में भी हमने इसको थोड़ा सा डिस्कस किया था। तो यहाँ से मैं जे इज इक्वल टू इस चीज़ के बराबर आ गया, इसको हम कह देते हैं question number three. Since the action integral, हमें पता है कि एक्शन इंटेग्रल किस चीज़ के बराबर होता है, इस चीज़ के बराबर होता है। लास्ट लेक्चर में भी हमने इसको डिस्कस किया था, इसी इक्वेशन को हमने यूज़ किया था, इसको हम कह देते हैं इक्वेशन नंबर फोर। अब हम क्या करेंगे, कंपेयर कर लेते हैं by comparing equation number three and four. जब हम इक्वेशन नंबर थ्री और फोर को कंपेयर करेंगे, अगर इनकी ये साइड्स दोनों की बराबर है तो डेफिनेटली ये दोनों साइड्स भी एक दूसरे की क्या होंगी, बराबर होंगी, तो उनको हमने यहाँ पे एक दूसरे के इक्वल लिख लिया, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ से देखिए अगर हम कंपेयर करें तो यहाँ से मैं देखें इस फैक्टर की हमें वैल्यू क्या मिलती है, ये वाली हमें इसकी वैल्यू मिल रही है, तो वो हमने इनको एक दूसरे के इक्वल लिख लिया, इसको हम कह देते हैं इक्वेशन नंबर फाइव। अब आप आयोलर्स इक्वेशन को यूज़ करेंगे। आयोलर्स इक्वेशन हमने लास्ट लेक्चर में भी हमने डिस्कस की थी, ये इस चीज़ के बराबर होती है, इसको हम कह देते हैं इक्वेशन नंबर सिक्स। अब हमने आयोलर्स इक्वेशन में से हमने इस, इसकी और इसकी दोनों की हमने वैल्यूज़ निकाल ली हैं। उनकी वैल्यूज़ को निकालने के लिए हमें इक्वेशन नंबर जो फोर है हमारे पास उसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, यानी कि इक्वेशन नंबर फोर को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, पहले वाई के लिहाज से करेंगे, फिर हम उसको करेंगे क्या नाम इसका, वाई डैश के लिहाज से, ठीक है। सॉरी इक्वेशन नंबर यहाँ पे फोर बाई मिस्टेक में लिखा हुआ है, हमने इक्वेशन नंबर हमने यहाँ पे इक्वेशन नंबर फाइव को करना है। ये जो इक्वेशन नंबर फाइव है ना, इसको हमने डिफ्रेंशिएट करना है, फिर हमें वैल्यूज़ मिलेंगी पार्शियल एफ और पार्शियल वाई की। सो जब हम इस इक्वेशन नंबर फाइव को हम वाई के लिहाज से डिफ्रेंशिएट करेंगे, यानी कि इस वाई के लिहाज से डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो फिर हमें डेफिनेटली यहाँ पे क्योंकि वाई स्क्वायर प्राइम वाली टर्म है तो ये पूरी पूरी एज अ कांस्टेंट कंसीडर की जाएगी और ये ज़ीरो के इक्वल आई, तो यहाँ से हमें इसकी वैल्यू मिल जाएगी ज़ीरो। जब हम इसी इक्वेशन को इक्वेशन नंबर फाइव को वाई प्राइम के लिहाज से डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे हमें कौन सी वैल्यू मिलेगी, ये वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है स्टूडेंट। तो अब हम इन दोनों वैल्यूज़ को हम यूज़ करेंगे इक्वेशन नंबर सिक्स के अंदर। इक्वेशन नंबर सिक्स में हम जब हम इसको पुट करेंगे तो हमारे पास ये वाली फॉर्म बन जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से ये जो माइनस है इसको भी हम ख़त्म कर सकते हैं, उधर जाके माइनस ज़ीरो से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो ये ऑटोमेटिक ही ख़त्म हो जाएगा। साथ ही हम यहाँ पर इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं। जब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ से हमारे पास ये जो फैक्टर है, ये वाला फैक्टर, ये किस चीज़ के बराबर है, हमें पता है कि ये एज अ कांस्टेंट यूज़ है, इसको हम कांस्टेंट के इक्वल लिख सकते हैं। तो कांस्टेंट के इक्वल लिखेंगे तो यहाँ पे स्क्वायर रूट को ख़त्म करने के लिए दोनों तरफ हमने स्क्वायर ले लिया, ठीक है, स्क्वायर ले लिया यहाँ पे। अब नीचे वाली टर्म उधर जाकर सी स्क्वायर के साथ जाकर क्या हो जाएगी, मल्टीप्लाई हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे हमने उसको सी स्क्वायर को अंदर वन और वाई प्राइम स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई करके लिख दिया है। अब यहाँ पे ये जो टर्म है इधर प्लस हो रही है तो इस साइड पर आकर क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी। यहाँ पे हमने उसको माइनस करके लिख दिया है। अब इन दोनों टर्म में से देखिए वाई प्राइम स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं, उसको हमने यहाँ पे कॉमन ले लिया है। अब ये वाली जो टर्म है उधर जाकर सी स्क्वायर के साथ यहाँ पर जाकर क्या हो जाएगी, डिवाइड, तो उसको हमने डिवाइड करके लिख दिए। और यहाँ से जो है वो स्क्वायर ख़त्म करने के लिए दोनों तरफ हम यहाँ पे जब हम स्क्वायर रूट लेंगे तो हमें यहाँ से वाई प्राइम की वैल्यू क्या मिलेगी, ये वाली इसकी वैल्यू मिल जाएगी। तो ये जो वाई प्राइम है इसको हम d y over d x की फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से जो डी एक्स है उधर जाकर क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ से जो, जो हमारे पास सी है ये एज अ कांस्टेंट यूज़ है, इसको हम बाहर लिख लेते हैं। तो अंदर वाली ये जो टर्म है इसका हमने क्या करना है, अब इंटीग्रेट कर लेंगे, ठीक है। जब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे तो इसकी इंटीग्रेशन किस चीज़ के बराबर होती है, वो बराबर होती है हमारे पास कॉज एच पर, यानी कि कॉज ये जो इन्वर्स हाइपरबोलिक फंक्शन होते हैं इंटीग्रेशन डेरिवेशन के अंदर, वो वाला यहाँ पे जब हम फार्मूला यूज़ करेंगे तो वो आ जाएगा हमारे पास cos h inverse x over c, यहाँ पे प्लस बी किस, ये क्या है हमारे पास इंटीग्रेशन कांस्टेंट है, ये आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से ये भी इधर प्लस हो रहा है तो उसको हम उधर जाकर माइनस कर देंगे। इसी तरह ये वाला जो सी है इधर जा हमारे पास जो है वो मल्टीप्लाई हो रहा है तो उधर जाकर क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह हमारे पास ये जो कॉज एच इनवर्स है इधर, तो उधर जाकर क्या हो जाएगा, कॉज एच हो जाएगा, ठीक है, कॉज एच। अब ये वाला जो सी है ये इधर एक्स के साथ डिवाइड हो रहा है तो उधर जाकर हमारे पास यहाँ पर क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, और इसको हम सीधा करके लिख लेते हैं, यानी कि इस एक्स एक्स को हमने पहले लिख लिया है और ये जो हमारे पास जो कॉज वाली जो टर्म है इसको हमने राइट हैंड साइड पर लिख दिया है। और ये हमें एक फाइनल इक्वेशन मिल चुकी है जो कि हमने फाइंड करनी थी सेकंड एप्लीकेशन के लिए हैमिल्टन्स प्रिंसिपल की। इसको हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे, इस इक्वेशन को एक्सप्लेन किस तरह से करेंगे। This equation gives the minimum surface of revolution, जो कि हमने इक्वेशन फाइंड करनी थी वो हमने फाइंड कर चुके हैं। तो मज़ीद इसको थोड़ा सा हम एक्सप्लेन करेंगे। This is called equation of a equation of a catenary which is defined as a curve formed by a chain of uniform weights and strengths hanging freely from two points of suspension placed at some height। यानी कि जो हमने लास्ट इक्वेशन ड्राइव की है उसको भी हमने यहाँ पे इसको डिफाइन कर दिया, तो इसको भी आप याद कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपका जो क्वेश्चन है वो यहाँ तक आपका क्वेश्चन एंड हो चुका है, ठीक है स्टूडेंट। तो ये थी आज की हमारी एप्लीकेशन, सेकंड एप्लीकेशन हमने डिस्कस की है हैमिल्टन्स प्रिंसिपल की। सो इसके भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बिल्कुल step wise neat and clean form में हमने इसको आपको प्रोवाइड किया है। कितनी थ्योरी आपने लिखनी है वो चीज़ भी हमने आपको बता दी है, तो इसके आप स्क्रीनशॉट लेकर अपने पास इसको सेव कर सकते हैं। सो यही था हमारा आज का लेक्चर। तो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। सो तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।